आज के इस नए एपसोड में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम आपके लिए बालों के लिए एक ऐसा चमत कारी दूसका बताने वाला हूँ जिसके मदद से आपके बालों की जो रूखी शूखी जो ड्राइनेस के समझ से है वो बिलकुछ जट से मिठ जाए हूँ और एकदम घने हो जाएंगे मातर एक आसान से घरेलों नुसके के मदद से जो आपकी किचν में मौजूद होगा और यह बहुत सस्ता और बहुत किफायती घरेलों नुसका है जिसके मदद से आपने बालों की रंगत को बिलकुल राटो रात ये नहीं मैंने कुछ घं और यकीन माने अगर इसको आप मात्र शिफ एक या दो दिन ही कर देते हैं उसी से आप अपने बालों में एक कमाल की चमक महसूस करेंगे तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं सबसे कहना चाहता हूं कि अगर आपने अब तक हमारे यूटूब चैनल नहीं किया है तो प्लीज इसे नीचे जाके लाल बटन को दबा कर अभी के अभी हमसे जुड़ जाएए और हमें सबस्क्राइब कीजिए क्योंकि यहाँ पर हम आपके लिए लाते हैं जबरदस्त टिप्स जिससे आप घर पर ही अपनी आउशिदी बना सकते हैं और एक स्व चमकदार और लहराते बालों का सपना देखने वाले आज उन सबके लिए मैं कहा जाता हूं कि अगर वो अधरक का सेवन शुरू कर देते हैं तो उनका यह सपना बिलकुल साकार हो जाएगा और वो अगर आज सही से शुरू कर देते हैं तो उनके बालों की जो रूखने आप मात्र एक छोटा सा अद्रक का टुकोड़ का सेवन करते हैं तो उससे बालों में एक नैचुरल चमक आ जाएगी लेकिन मात्र सिर्फ खाने से नहीं आज मैं आपको सिर्फ एक ऐसा रामबान टेल बताने वाला हूं आपके बालों के लिए जिसकी मदद से आपके बाल मात कुछ दिनों में नहीं है बलके घंटों में आपके बाल चमकडार और आप खुद महसूस करेंगे कि आपके बाल कितने चमकडार हो गए हैं तो इसके लिए हमें क्या करना है करीब कि सो ग्राम या पचास ग्राम के मीच में आपको अधरक जिहां इस अधरक करस निकालना है जैसे बहुती कि आसानियों से मिल जाएगा आपको यह मैंने यहां पर इस ब्रांट को और ले रखा है आप चाहिए तो कोई और भी और ले सकते हैं दोस्तों इसके बाद जाब आपको मैं दिखाता हूँ कि करना क्या है आपको उसे पहले हम इस बनाएंगे फिर मैं आपको लगाने की विधी बताओंगा सबसे पहले आपको लेना है कि और इसके अंदर करीब आपको दो चमज तेल मिलाना है है आप आप देखने में बिल्कुल पानी जासा दिखता है लेकिन दोस्तों ये बहुत ही बहुत ही गजब का गुंकारी तेल होता है जिन लोगों को वाकिए याटून के तेल के फाइदा के बारे में पता है वह रिफाइन लगों ने शबी ने रिफाइन खाना पीना सब और पाता हो आप kो करना किया है देखिए तो आपने लेती हो मिला दिया है ये बहुत इंकरी तेल है इसको बाँ आपको इस मिष्ट प्रूς को अच्छे से मिलाना है दोस्तों है DARका रश्ते Щा को अरस्तो घर्डा बनता है आप इसको अच्छे से मिलाएं ताकि ये ये दब प्रॉपर्ली एकदम मिल्कुल मिक्स हो जाए जी हाँ इसका मिक्स होने के बाद दोस्तों आपको करना ये है कि नहाने से करीब आदा घंटा पहले आपको इसको लगाना है यूँ कहें तो आपको इस अद्रक के रस में आूलिव उइ मला कर बालों में लगाना है और इसके बेशुमर फायदों को महक सूस करना है इससे एक घंटे तक या रात भर बालों में लगा रख दे उसके बाद आपको बालों को धो लेना है आपको खुद अपने बालों में चमक दिखेगी तो मातर से उसे लगा कर रखें और एक घंटे बाद आप अपने बालों को धोलीजिए और एक साफ तोलिय से साफ कर लीजिए ऐसा करने पर आप देखेंगे कुछ दिनों में नहीं बलकि घंटों में आपके बालों की रंगत बदल जाएगी और आपके बालों में कमाल की शाइन और चमकदार महसुस होंगे आपको पर आपके बाल चमकदार और लहराते होने का जो सपना है आपका बिलकुँ साकार हो जाएगा दोस्तो ये बहुत गुनकारे नुष्का है और इसकी मदद से नाजाने कितने ही लोगों ने फायदा उठा रखा है तुकि ये बहुत ही आजमाया हुआ नुष्का है दोस्तो आप इसको इस्तमाल कीजिए और अपने जो भी फ्रेंट्स और रिलेटिव्स हैं जिनको बालो की समस्या है वो हर प्रका की समस्या से चुटका रहा पाने के लिए इस नुस्के को इस्तमाल कर सकते हैं और अपने बालो को चमकदार और महसूस कर सकते हैं उस बालो को जो हमेशा से उनका सपना रहा है तोस्तों आप इस नुट्सकों को इस्तमाल कीजिए और अपना फीड़ाइख हमें जरूर दीजिए हम जल्द मिलेंगे अपनी अगली वीडियो के साथ तब तक आप हस्ते रहें मुस्कुराते रहें और अपना ख्यार रखें धन्यवाद